Excel Infotech में आपका स्वागत है। मैं हूं विनोद और टैली प्राइम की इस सीरीज़ में हम आपको बताएंगे कि कंपाउंड एंट्रीज़ क्या होती हैं और टैली प्राइम में उन्हें कैसे करते हैं। कई बार अकाउंट्स में ऐसा होता है कि हम एक ही नेचर के बहुत से ट्रांजैक्शन एक ही तारीख में अलग-अलग वाउचर में रिकॉर्ड करते हैं। यदि आप चाहें तो उन्हें एक साथ एक ही वाउचर में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में यह कंपाउंड एंट्रीज यानी मिश्रित प्रविष्टियां कहलाती हैं। ऐसा करने से हमारा समय बचता है। यानी सरल शब्दों में कहा जाए तो कंपाउंड एंट्रीज का मतलब है दो या दो से अधिक ट्रांजैक्शन की एंट्री एक ही वाउचर में करना। इस काम को हम आगे अलग-अलग वाउचर्स का उपयोग करते हुए समझेंगे। हम पहला उदाहरण देखते हैं। यहाँ हमें तीन अलग-अलग कस्टमर से चेक प्राप्त हुए हैं जिनकी डिटेल्स हम नीचे दे रहे हैं और ये सभी चेक 2 अप्रैल 2023 को अपने bank account State Bank of India में जमा कर रहे हैं। पहला, पंकज एंटरप्राइज से HDFC बैंक का रुपए पचास हज़ार का चेक डेटेड 2 अप्रैल 2023 प्राप्त हुआ, जिसका नंबर है 123456। दूसरा, दीपक ट्रेडर्स से इलाहाबाद बैंक का रुपए 2000 का चेक डेटेड 2 अप्रैल 2023 प्राप्त हुआ, जिसका नंबर है 456789। और तीसरा है पवन ट्रेडर्स से बैंक ऑफ इंडिया का रुपए ग्यारह हज़ार का चेक डेटेड 2 अप्रैल 2023 प्राप्त हुआ, जिसका नंबर है double two two three three three. जैसा कि आप जानते हैं, ये तीनों ही एंट्रीज रिसीट वाउचर से संबंधित हैं। इन तीनों ही एंट्रीज के अंदर हमें पार्टीज को क्रेडिट करना होगा और अपने बैंक अकाउंट को डेबिट करना होगा। आपकी सुविधा के लिए हम आपको बताना चाहते हैं कि हमने अपनी टैली प्राइम की जो भी कंपनी क्रिएट की है उसके अंदर हमने जितने भी लेजर्स यहाँ पे बनाए हैं उन लेजर्स को हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, जिसकी मदद से आप इन सभी लेजर्स को बना करके इन सभी एंट्रीज का प्रैक्टिकल कर सकते हैं। तो चलिए आइए अब हम इसे प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर कंपाउंड एंट्रीज के नाम से एक कंपनी क्रिएट की है और इसके अंदर हमने जितने भी लेजर्स यहाँ पर बनाए हैं वो सभी लेजर्स एक बार हम आपको दिखा रहे हैं। ऑल्टर में जाकर के हम लेजर्स को जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं हमें जितने भी क्वेश्चंस आपको समझाने हैं उन सभी क्वेश्चंस के लेजर्स हमने यहाँ पर पहले से ही बना के रख लिए हैं। अगर आप इसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारे बताए गए लेजर्स को आप अपने अकाउंट में क्रिएट करके इसकी आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी एंट्री आपको करके दिखाते हैं।
यहाँ पर आपको वाउचर्स में जाने के लिए वी प्रेस करना है और वी प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको रिसिप्ट वाउचर के लिए F6 दबाना है, या तो फिर आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और या तो फिर आप अपने कीबोर्ड से F6 प्रेस कर सकते हैं। और यहाँ पर F2 प्रेस करने के बाद डेट को चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल हम सेम डेट को यहाँ पर रहने देंगे और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। पार्टिकुलर में आप देखेंगे यहाँ पर क्रेडिट आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हम सबसे पहले पंकज एंटरप्राइज को सेलेक्ट करेंगे। पंकज एंटरप्राइज को सेलेक्ट करने के बाद उससे हमें जितने अमाउंट की राशि का चेक प्राप्त हुआ है उतना अमाउंट हम यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम एंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद हमें दूसरी पार्टी को भी यहाँ पर क्रेडिट करना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर सी टाइप करेंगे। सी टाइप करने के बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और इसके बाद यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे दीपक ट्रेडर्स को। दीपक ट्रेडर्स को सेलेक्ट करने के बाद जितनी भी राशि का हमें चेक दीपक से प्राप्त हुआ है उतनी राशि का अमाउंट हम यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद हमारी जो तीसरी पार्टी है उसको भी हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर वापस से सी प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद हमारी जो तीसरी पार्टी है पंकज ट्रेडर्स, हम यहाँ उसे सेलेक्ट करेंगे और जितना अमाउंट का चेक हमें पंकज से प्राप्त हुआ है उतना अमाउंट हम यहाँ पर फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम इसे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को डेबिट करना होगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बैंक अकाउंट में तीनों पार्टीज का जो टोटल अमाउंट है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। बैंक एलोकेशन स्क्रीन आपको दिखाई दे रही है और यहाँ नीचे की तरफ आप देखेंगे पहली पार्टी का नेम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद जितना अमाउंट हमें पंकज एंटरप्राइज से प्राप्त हुआ है उतना अमाउंट हम यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको अपना इंस्टेंट नंबर टाइप करना होगा, यानी आपका जो चेक का नंबर होगा वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर एक बार और एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर बैंक नेम में आपको यहाँ पर स्पेस प्रेस करना है। स्पेस प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको कोई भी बैंक अकाउंट दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पर आपको स्पेसिफाइड बैंक नेम को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको उस बैंक का नाम देना होगा जिस बैंक का चेक आपको यहाँ पर प्राप्त हुआ है और उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। देखिए ऐसा करते ही हम सेकेंड लाइन में यहाँ पर आ चुके हैं, बट इसमें आप देखेंगे यहाँ पर जो नाम है वो पहली पार्टी का ही दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए आपको बैक स्पेस प्रेस करना है और बैक स्पेस प्रेस करने के बाद यहाँ से आपको अपनी पार्टी को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको अपना अमाउंट फिल करना है। अमाउंट फिल करने के बाद यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट नंबर फिल कर देना है।
और इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट करनी है, एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आपको स्पेस प्रेस करना है, स्पेसिफाई बैंक को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर बैंक अकाउंट का नेम फिल कर देना है। उसके बाद आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही सेम इसी तरीके से आपको वापस से बैक स्पेस दबाना है। यहाँ पर थर्ड पार्टी को सेलेक्ट करना है, एंटर प्रेस करना है। टोटल अमाउंट आपको इतना ही रहने देना है, एंटर प्रेस करना है। इंस्ट्रूमेंट नंबर टाइप करना है, एंटर प्रेस करना है। डेट आपको सेट करनी है, एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको बैंक नेम सेलेक्ट करना है, स्पेस प्रेस करना है, स्पेसिफाई बैंक को सेलेक्ट करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना बैंक नेम टाइप कर देना है। इसके बाद एंटर प्रेस करना है, यहाँ पर नरेशन टाइप कर दें और अब इस ट्रांजैक्शन को एंटर करके सेव कर लें। अब हम दूसरा उदाहरण समझते हैं। हमने 1 मई 2023 को दो पेमेंट किए हैं, जिसमें पहला हमने मोहन सिंह को माह मई 2023 को ऑफिस का किराया 5000 नगद दिया और दूसरा अपने कर्मचारी अमन वर्मा को माह अप्रैल 2023 का वेतन रुपए 5000 रुपये नगद दिए। इसमें आप देख सकते हैं रेंट और सैलरी दोनों ही अकाउंट डेबिट होंगे और हमारा नगद अकाउंट क्रेडिट होगा, यानी कैश अकाउंट क्रेडिट होगा। पेमेंट वाउचर के लिए यहाँ पर आपको F5 प्रेस करना है और या तो फिर आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करते हुए आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर पेमेंट वाउचर आपको दिखाई दे जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी डेट सेलेक्ट करनी है, तो यहाँ पर हम F2 प्रेस करते हुए डेट को सेट कर लेते हैं और यहाँ पर 1 मई 2023 डालते हुए हम इसको एंटर प्रेस करेंगे। डेबिट में हम यहाँ पर सबसे पहले रेंट पेड को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अमाउंट फिल करेंगे। आप एंटर प्रेस करके आगे बढ़ने से पहले हमें इसकी नरेशन डालनी होगी। नरेशन डालने के लिए मोर डिटेल्स पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर शो मोर को सिलेक्ट करना है और एंटर प्रेस करना है और इसके बाद नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा Ledger Narration का एक ऑप्शन, इसको सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर इसकी नरेशन डाल देनी है। नरेशन को फिल करने के बाद यहाँ पर आपको एंटर प्रेस करना है। यहाँ आप देखेंगे क्रेडिट आ रहा है और हम यहाँ पर दूसरे अकाउंट को भी डेबिट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर डी प्रेस करते हुए हम एंटर प्रेस करेंगे। हम यहाँ पर सैलरी अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे। सैलरी अकाउंट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अमाउंट फिल करेंगे अमाउंट फिल करने के बाद यहाँ पर हम इसकी भी नरेशन टाइप कर लेते हैं। तो उसके लिए मोर डिटेल्स पर वापस से जाएंगे। यहाँ से आपको शो मोर को सिलेक्ट करना है और इसके बाद Ledger Narration को यहाँ पर सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर इसकी नरेशन फिल कर देनी है। नरेशन को फिल करते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते हुए हम यहाँ पर देखेंगे क्रेडिट हमें दिखाई दे रहा है, हम इसे यहाँ पर क्रेडिट ही रहने देंगे। यहाँ से हम कैश सेलेक्ट करेंगे। कैश को सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे करंट बैलेंस अभी हमारा यहाँ पर रेड में आपको दिखाई दे रहा है। वो इसलिए आ रहा है क्योंकि अभी हमारे पास कैश नहीं है और यहाँ पर हम पेमेंट की एंट्री पास कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे हमारा कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा और रेंट पेड और सैलरी अकाउंट यहाँ पर डेबिट हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे आपको यहाँ पर वार्निंग आ जाएगी नेगेटिव कैश की, क्योंकि हमारे पास कोई भी कैश नहीं है और हम यहाँ पर कैश की एंट्री पास कर रहे हैं। आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। आप अगर चाहें तो दोनों की नरेशन आप यहाँ पर साथ में भी टाइप कर सकते हैं। हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। अभी हमने जो लेजर्स के साथ नरेशन डाली है वो कैसे दिखाई पड़ती है, चलिए आइए देखते हैं। यहाँ पर आपको गो टू पर क्लिक करना है और अब यहाँ से लेजर वाउचर को सिलेक्ट करें और यहाँ से रेंट पेड को सिलेक्ट करें। इसके बाद यहाँ पर F12 प्रेस करें। F12 प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको शो नरेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर इसे येस करें और उसके बाद यहाँ पर इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लें। एक्सेप्ट करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको इसका नरेशन दिखाई दे रहा है। अब देख लेते हैं तीसरा उदाहरण। 31 मई 2023 को व्यापार के स्वामी ने अपने व्यापार में रुपए एक लाख नगद लगाए, साथ ही वह ऑफिस में उपयोग के लिए पचास हजार का फर्नीचर भी लाया। ध्यान रहे कि व्यापार का स्वामी नकदी या फर्नीचर जो भी व्यापार में लगाता है वह उसकी कैपिटल होती है। व्यापार का स्वामी जो नकदी लाया है उसकी एंट्री तो हम रिसीप्ट वाउचर में कर सकते हैं, और अब सवाल है कि जो फर्नीचर लाया है उसकी एंट्री कौन से वाउचर में होगी। फर्नीचर आया है तो क्या इसकी एंट्री पेमेंट वाउचर में हो सकती है? नहीं हो सकती, क्योंकि पेमेंट वाउचर में एक लेज़र कैश या फिर बैंक का होता है और यहाँ पर हमने किसी तरह का पेमेंट नहीं किया है। क्या इसकी एंट्री परचेज वाउचर में हो सकती है? नहीं, क्योंकि परचेज वाउचर में उन आइटम्स की एंट्री होती है जिनका हम व्यापार करते हैं। हम तो ये फर्नीचर ऑफिस उपयोग के लिए लाए हैं और अब सवाल उठता है कि इसकी एंट्री कौन से वाउचर में होगी। को याद होगा कि हमने आपको बताया था कि जिस वाउचर की एंट्री किसी भी वाउचर में नहीं हो सकती उसकी एंट्री हम जनरल वाउचर में कर सकते हैं।
और अब यहाँ पर कंफर्म हो गया कि यहाँ पर रिसीप्ट की एंट्री रिसीप्ट वाउचर में और फर्नीचर की एंट्री जनरल वाउचर में कर सकते हैं। तो अगर आप इन दोनों की एंट्री एक साथ करना चाहते हैं तो इसकी एंट्री आप जनरल वाउचर में कर सकते हैं। तो यहाँ पर F7 प्रेस करते हुए हम जनरल वाउचर पर चलते हैं। देख सकते हैं आप जनरल वाउचर यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर F2 प्रेस करके डेट को चेंज कर लीजिए, क्योंकि कैश अकाउंट और फर्नीचर अकाउंट दोनों ही हमारे पास आ रहे हैं, तो इसलिए हमें यहाँ पर कैश अकाउंट और फर्नीचर अकाउंट दोनों को ही डेबिट करना होगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कैश अकाउंट हमें यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसके लिए हम शो मोर को सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम कैश को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम अमाउंट टाइप करेंगे। अमाउंट टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर डी प्रेस करते हुए आपको एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपको फर्नीचर, फर्नीचर को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर भी आपको अमाउंट फिल कर देना है और एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको कैपिटल अकाउंट को सिलेक्ट करना है। कैपिटल अकाउंट को सिलेक्ट करते हुए आप देखेंगे कैपिटल अकाउंट हमारा डेढ़ लाख से यहाँ पर क्रेडिट हो चुका है और कैश और फर्नीचर अकाउंट दोनों हमारा यहाँ पर डेबिट हो चुका है। और अब हम यहाँ पर नरेशन टाइप करते हुए इस एंट्री को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। अब देखते हैं चौथा उदाहरण। 2 जून 2023 को व्यापार के स्वामी ने अपने पर्सनल अर्थात निजी उपयोग के लिए रुपए पाँच हज़ार कैश और एक सोनी टीवी जो कि 20 इंची है, जिसकी खरीद मूल्य 20,000 है, वो लिए। यहाँ पर हम आपको बता दें कि जब व्यापार के स्वामी अपने निजी खर्च के लिए नकदी या व्यापार की कोई वस्तु जिसका वह व्यापार कर रहा हो या फिर कोई एसेट्स जैसे कि ऑफिस का पुराना फर्नीचर भी हो सकता है, निजी उपयोग के लिए लेते हैं, तो उसका अमाउंट ड्राइंग अकाउंट में डेबिट किया जाता है और वर्ष के अंत में ड्राइंग अकाउंट का जो भी बैलेंस होता है उसे इकट्ठा कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाता है, यानी कैपिटल अकाउंट को डेबिट करके ड्राइंग अकाउंट को क्रेडिट किया जाता है। और यहाँ पर ड्राइंग अकाउंट का लेजर कैपिटल अकाउंट के ग्रुप के अंतर्गत बनाया जाता है। चलिए वापस ट्रांजैक्शंस पर चलते हैं। अगर हम चाहें तो ये दोनों ही ट्रांजैक्शंस हम अलग-अलग रिकॉर्ड कर सकते हैं। जैसे पहला, व्यापार के स्वामी के लिए ड्राइंग अकाउंट डेबिट और कैश अकाउंट क्रेडिट, और ये एंट्री पेमेंट वाउचर में होगी। और दूसरा, स्वामी ने टीवी लिया है तो उसमें एक अकाउंट यानी ड्राइंग अकाउंट डेबिट होगा, लेकिन सवाल उठता है कि दूसरा कौन सा अकाउंट है जो कि क्रेडिट होगा। और यहाँ पर हम आपको बता दें कि यदि हम जिस वस्तु का व्यापार करते हैं उसको अगर हम पर्सनल यूज़ के लिए लेते हैं तो उसे हमें परचेज अकाउंट में कम करना होता है, यानी यहाँ पर हमें परचेज अकाउंट को क्रेडिट करना होगा। अब इस ट्रांजैक्शन में दूसरा सवाल उठता है कि ये एंट्री किस वाउचर में की जाएगी।
हम परचेज अकाउंट को क्रेडिट करना चाहते हैं, लेकिन परचेज वाउचर में केवल आए हुए माल की एंट्री होती है, गए हुए की नहीं। ऐसी स्थिति में हमें इस एंट्री को जनरल वाउचर में करना होगा। अब यदि आप इन दोनों ही एंट्रीज को अलग-अलग करने के बजाय एक साथ करना चाहते हैं तो जनरल वाउचर में इसकी एंट्री पास कर सकते हैं और वो एंट्री इस प्रकार होगी। जनरल वाउचर यहाँ पर पहले से ही ओपन है, तो यहाँ पर हमें F2 प्रेस करना है और यहाँ पर डेट को सेट करना है। यहाँ पर हम डेट सेट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर हमें ड्राइंग अकाउंट को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर डेबिट अमाउंट में हमें दोनों ही अमाउंट का टोटल अमाउंट यहाँ पर डालना होगा। जैसे हमने यहाँ पर टाइप कर दिया 25,000 और उसके बाद यहाँ पर आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर कैश अकाउंट को सेलेक्ट करना है। तो कैश अकाउंट के लिए आपको यहाँ पर शो मोड पर जाना है और यहाँ पर कैश अकाउंट को सेलेक्ट कर लेना है। कैश अकाउंट में आपको यहाँ पर अमाउंट 5000 टाइप करना है। अमाउंट डालने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आपको क्रेडिट को ही रहने देना है। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको परचेज अकाउंट को सेलेक्ट करना है। परचेज अकाउंट को सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर आइटम की डिटेल डालनी होगी और अब हमने यहाँ पर जो भी आइटम निजी उपयोग के लिए लिया है उस आइटम को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर उसकी क्वांटिटी डालेंगे। ध्यान रहे कि आपको यहाँ पर जिस रेट से आपने माल खरीदा है आपको यहाँ पर वही रेट डालना चाहिए। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें, नरेशन टाइप करते हुए अब इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लें। इस तरह के कई सारे ऐसे ट्रांजैक्शंस होते हैं जिन्हें आप एक साथ इकट्ठा कर सकते हैं और अपनी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करने की गति को यहाँ पर बढ़ा सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।